Bihar में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। Jehanabad में Corona Virus के 9 नए मामले सामने आए हैं। एक साथ 9 नए कोरोना पॉजिटिव मरीजों के मिलने के बाद जिला प्रशासन में हड़कंप मच गया है। इस तरह जिले में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या 217 हो चुकी है, जबकि कोरोना संक्रमण से एक व्यक्ति की मौत भी हो चुकी है। बता दें कि 9 नए संक्रमित मरीज काको प्रखंड के एक ही परिवार के 6 लोग तथा सदर प्रखंड के 3 लोग शामिल हैं। ये सभी हाल के दिनों में दूसरे राज्यों से अपने गांव लौटे थे। काको प्रखंड के एक ही परिवार के 5 लोग हरियाणा से अपने गांव लौटे थे, जहां उसके संपर्क में आने से ही उसके पिता भी संक्रमित हो गए, जबकि सदर प्रखंड का एक व्यक्ति दिल्ली से अपने गांव आया था, जिससे संपर्क में आने से गांव के 2 अन्य व्यक्ति संक्रमित हो गए।
है कि 9 केस मेरे यहाँ Jehanabad डिस्ट्रिक्ट में कोविड-19 का पॉजिटिव केस आया है। इसमें 6 केस काको प्रखंड का है और 3 केस हमारा Jehanabad प्रखंड का है। एक्चुअली अब तक जिले में टोटल 217 केस पॉजिटिव हुए हैं और सबसे अच्छी बात है कि 217 केस में से 187 केस हमारे ठीक होके यहाँ से निकल गए हैं। और हमारे यहाँ भी इस समय जो मेरे क्या भर्ती हैं वह 19 और 7 23 केसेस मेरे यहाँ अभी मेरे अस्पताल में भर्ती हैं, सब ठीक कंडीशन में है।
सब और सर अभी कितने जांच अभी पेंडिंग है सर?
जांच पेंडिंग लगभग 100 के लगभग है।
सभी 9 पॉजिटिव मरीजों को कोविड केयर सेंटर में आइसोलेट किया गया है, जहां मेडिकल टीम द्वारा निर्धारित प्रोटोकॉल के तहत उनका इलाज किया जाएगा। राहत की बात यह है कि जिले में पाए गए 217 मरीजों में से 187 को आइसोलेशन वार्ड से डिस्चार्ज कर दिया गया है। जिले में अब भी 23 केस एक्टिव हैं, जिनका सदर अस्पताल में इलाज चल रहा है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Jehanabad से मुकेश की रिपोर्ट।